हेलो दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सबका आपके अपने यूटूब चैनल क्रेजियम्जी ट्रिक्स में मेरा नाम है मोहित गंगवार यहाँ पर मेरा इंट्रो लिखा हुआ है आप देख सकते हैं जैसा कि आप लोग जानते हैं कि RRB NTPC की परिच्छा दिसंबल लास्ट वीक में होने की संभावना है ऐसे मैं मैं आपके लिए पिछले साल के पूछे गए प्रसनों की डेली 30 प्रसनों की स्रंखला लेकर आया हूँ यह question जो है very very important है आपके exam point of view से और इसमें मैंने सरल प्रसनों को नहीं लिया है इससे आपकी तैयारी का भी अंदाजा लग जाएगा कि आपकी तैयारी किस लेवल की है ध्यान रखेंगे कि RRB NTPC का exam कोई बहुत कठेन exam नहीं होता है जिसकी cut-off आप देख रहे हैं 75% से उपर जब आपके marks आते हैं तब आपका pre-qualify हो पाता है तो ऐसे में हम लोगों को अपनी तैयारी का जो इस्तर है वो भी उसी हिसाब से रखना है कि हमारे इतने कम से कम 100 में 75% marks तो कम से कम आने ही चाहिए अगर 100 नमबर का paper है तो 75 नमबर आपके आने चाहिए तब ही आपका pre-qualify हो पाएगा ठीक है तो इसके लिए क्या करना है आपको reasoning math और gs यहीं तीन subject है इस पे ज़्यादा focus करना है आपको current affair पढ़ना है और जो static gk है या जो भी gk के portion है वो पढ़ना है लेकिन ज़्यादा तर जो आपको ध्यान देना है वो reasoning और math पे ज्यादा देना है क्योंकि यहीं आपका scoring portion होता है बागी gs में आप current affair पढ़ सकते हैं और जो static gk का portion होता है जिसमें चीज़ें fix होती है बार-बार repeat होती है आप उनको भी देख सकते हैं तो इसी के अंतरगत आज हम लोग यह मेरे बारे में information लिखी हुई है आप देख सकते हैं ठीक है मैं सभी competitive exams के लिए पढ़ाता हूं यूटूब पर मेरी daily live daily free class होती है आज हम लोग क्या करते हैं RRB NTBC की जो stage 1 पर इच्छा हुई थी 2016-17 में आप जानते हूं भी 44 सिप्टो में जो exam हुआ था उसमें static gk के ज 30 questions को लिया है और आपको यह देखना है कि आपकी तैयारी का इस तर क्या है ठीक है comment box में video खतम होने के बाद आप लिखिए कि आपके 30 में से कितने प्रस्ण सही हुए हैं और यह सभी प्रस्ण पिछले वरसों में पूछे गए हैं मैं अपनी हिसाब से कोई भी question उठा के नह प्रस्ण है भारती मूल की कलपना चावला अंतरिक्ष में किस यान से गई थी चार आप्सन है आपके सामने Columbia, Challenger, Atlantis और Endeavor तो इसमें आपको बताना है कि भारती मूल की कलपना चावला अंतरिक्ष में किस यान से गई थी तो इसका जो सही जबाब हो जाएगा Columbia Columbia यान से जो जनवरी 2003 में ये अंत्रिक्ष में गई थी लेकिन एक फरवरी 2003 को जब वो प्रतवी पर बापस आ रही थी तब ही उनका यान दुरगटना ग्रस्त हो गया था और उनकी मृत्तिव हो गई थी तो याद रखेंगे कोलंबिया अंत्रिक्ष यान से कलपना चावला अंत्रिक्ष क सामने वांग यापिंग यी स्यू योन लिव यांग ये लेना से रोगा बताइए तो इसमें जो सही जवाब हो जाएगा लिव यांग ये एक चीनी महिला है जो की अंत्रिक्ष की सेयर करने वाली प्रत्थम चीनी महिला है ठीक है और इन्होंने किस अंत्रिक्ष यान से इसे जो है इन्होंने अपनी यात्रा की थी तो चीनी महिला अगर पूछा जाए तो कौन हो जाएगा ल्यू यांग इसके अलावा आपसे कुछ कुछ पूछे जाते हैं कि अंत्रिक्ष में चाने वाला पहला व्यक्ति कौन था तो ध्यान रखेंगे यूरी गागरिन कौन था यूरी गागरिन ये रूस के हैं ये अंत्रिक्ष में अंत्रिक्ष की यात्रा करने वाले पहले व्यक्ति हैं अगर आपसे पूछा जाए अंत्रिक्ष की यात्रा करने वाली पहली महिला कौन थी तो टेरेस कोबा याद रखेंगे बस इतना सा टेरेस कोबा पूरा नाम है इ इतना हो गया, बड़े आगे, अगला प्रस्न है, अब तक कितने अंत्रिक्ष यात्रियों ने चांद की सहर की है, चार ओप्सन है, दो, पाँच, आठ बारा, इसका जो सही जवाब हो जाएगा आपका, बारा, तो अभी तक बारा अंत्रिक्ष, बारा लोगों ने की यात्रा की है, ध्यान रखेंगे, इनके नाम इंपोर्टेंट नहीं है, संख्या इंपोर्टेंट है, जिसमें आपका पता होगा, नील आर्म स्टॉंग है, बुजेल्टरिन है, और बाकी बहुत सारे लोग है, लेकिन आप संख्या याद रखें, बारा है, अगे बढ़त यहाँ पर पूछा गया है, बाहे अंत्रिक्षी की यात्रा करने वाला पहला बंदर कौन था, यह भी आपका RRB NTPC में पूछा गया प्रस्न है, 30 April को 2016 में पहली पाली में पूछा गया था, तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा आपका अलवर्ट सेकेंड, अलवर्ट सेक अधर था यह प्रगार का, यूए से द्वारा यह भेजा गया था, ठीक है, तो अलवर्ट टू याद रखेंगे, बढ़ते हैं अगले प्रस्न की ओर, अगला प्रस्न है आपके सामने, कौन सा अंत्रिक चियाक्तरी, अंत्रिक चिकेंडर में, 340 दिन बिता कर बापस धर्ती को लोटा, ठीक है, 340 दिन बिताए और बापस धर्ती पर लोटा, चार ओप्सन है, स्कॉर्ट केली, मिखाईल कौर्नियंको, एरिक वो और डगलस हरली, नियान रखेंगे, स्कॉर्ट केली, ठीक है, यह अंत्राश्ट्री, अंत्रिक चिकेंडर में, 340 दिन इन्होंने बिता आए थे, और बापस सुरक्षित स्कॉर्ट के लिए, परत्वी पर बापस लोटा आए थे, यह सारी गटना आपकी, 1 अपरल 2016 की है, 1 अपरल 2016 को यह परत्वी पर बापस आ गये थे, आगे बढ़े, आगला देखिए, 1969 में निमलिकित में से कौन सा ब्यक्ती, अपोलो 11, अं और 1969 यह कियती है, हासिक दिन है, जिसमें नील आर्मस्टॉंग, यह जो नील आर्मस्टॉंग है, जो की आपका चांद पर पहुचने वाले पहले ब्यक्ती हैं, यही अपोलो 11 की अंत्रिक्ष ओडान में, चालक दल में सामिल थे, और यह मुख्य पाइलेट थे, नील आर्म चाले कहां है, यह भी हम से पूछा गया है, तो रासायनिक हतियार निशेद संगठन, जिसको सौट में O.P.C.W. कहा जाता है, क्या है इसकी फुल फॉर्म, और्गिनाजेशन, और्गिनाजेशन फॉर प्रोहिविशन, और्गिनाजेशन आफ प्रोहिविशन आफ चाले केमिकल वेपन, तीक है, आप देख लिएगा, O.P.C.W. है, रासायनिक हतियार निशेद संगठन, यानि कि सम्प्राष्ट की एका ऐसी संस्था, जो रासायनिक हतियारों की निशेद के लिए बनी हुई है, यानि कि ज़ादा ज़ादा देश जो हैं, यह रासायनिक हत रासानिक हतियार निशेद संगठन का, ठीक है, आगे बढ़ें, अगला प्रस्न, अगला प्रस्न है आपके सामने, fountain of wealth कहां इस्तित है, यह भी प्रस्न पूछा गया है, comment box में आप लिखेंगे जरूर कि आपके 30 में से कितने प्रस्न सही हुए है, ठीक है, आपको पता चल जा हैगा सिंगापूर, ठीक है, fountain of wealth आपका सिंगापूर में है, जो की बिस्सु का सबसे लंबा फबारा है, ठीक है, क्या है यह, बिस्सु का सबसे लंबा फबारा, बिस्सु का सबसे लंबा फबारा है, fountain of wealth, कहां है, सिंगापूर में है, ठीक, आगे बढ़ें, अगला प्रस आपस के सामने है नेता जी सुभास राष्ट्री के किरेडा संस्थान कहां इस्तित है चार आपसन है आपके सामने नई दिल्ली पटियाला देरादून और खोलकाता बताईए तो नेता जी सुभास राष्ट्री किरेडा किरेडा संस्थान जो है आपका पटियाला में है कहां ह पटियाला कहा है पंजाब में ठीक है तो उनेता जी सुभास राष्ट की लेड़ा संस्तान कहा है पंजाब या पटियाला में आगे बढ़े अगला देखिए अगला आप से पूछा गया है भारती क्रसी अनुसंदान परिसद का मुख्याले कहां इस्तित है यह साइद आप तुम पता हूँ, तो भारती, क्रिसियन, संदान प्रसेद का मुख्याले आपका नई दिल्ली में है, ठीक है, नई दिल्ली में इसका मुख्याले है, अगला question है, प्रसार भारती जो की एक स्वायत निकाय है, यानि की एक independent body है, जिसके अंतरगत क्या आता है, चार option है आपके स अंतरगत या केबल All India Radio आता है या केबल दूरदर्शन आता है इसका जो सही जवाब हो जाएगा All India Radio और दूरदर्शन दोनों ठीक है परसार भारती के अंतरगत All India Radio और दूरदर्शन दोनों आते हैं अगला प्रस्न है आपके सामने भारती ये विज्ञान संस्थान कहां इस् ऩानपूर बैंगलोर मुंबई और चिनन्ही इसका सही जवाब हो जाएगा बैंगलोरू बहारतिय विज्ञान संस्तान को ही लोगपरीय रूप से आप आईय एस्सी कहते हैं आयस्सी का मतलब इंडियन इस्टिटूट आफ साइन्स ये क्या है इंडियन इस्टिटूट आफ स पुरसन आपके सामने रहये कि भारती उंतरिक्ष कारी कर्म के जनक कौन है उंतरिक्ष कारी कर्म के जनक कौन है चार आप सान है तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा भारती अंतरिक्ष कारिकर्म के जनक विक्रम सारा भाई है और यही आपके इसरो के पहले अध्यक्ष भी है इसरो का मुख्याले भी आपसे पूछा जाता है तो इसरो का मुख्याले कहा है? बेंगलौरू में है कब इस्थापना हुई थी 1969 में ठीक है आगे बड़े अगला देखिए राकेश सर्मा ने जिस अंत्रिक्ष यान से अंत्रिक्ष की यात्रा की थी उसका नाम क्या था ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा सोयूज टी इलेवन एक अंत्रिक्ष यान था जिससे राकेश सर्मा ने अंत्रिक्ष की यात्रा की थी ठीक है और ये 1984 को जो अभियान है ये लांच किया गया था 1984 में सोयूज टी इलेवन इसका सही आँसर है आगे बढ़े आगला देखिये इसरो के पहले अद्यक्ष कौन थे तो अभी मैंने बताया था इसरो के पहले अद्यक्ष कौन है बिक्रम सारा भाई इसका A option आपका सही बढ़ाएगा ठीक है आगे बढ़े अगला प्रस्ण आपके सामने है कि पोखरण में किस वर्स पहला परमाणू परिक्षण आयोजित किया गया था पोखरण में पहला परमाणू परिक्षण कब आयोजित किया गया था जो कि हमसे इस सवाल में पूछाया तो इसका यही सही आंसर होगा जो दूसरा आपका जो पोकरण में परमाडू परिक्षन था वो 1998 में आयोजित किया गया था यह दोनों कोश्चन इंपोर्टेंट हैं आपके दोनों राजिस्थान के पोकरण में यह परमाडू परिक्षन आयोजित किया गया थे एक 1974 यानि भारत पाकिस्तान युद्धिके तीन साल बाद 1971 में आपको पता होगा भारत पाकिस्तान का इस दुवा था उसके तीन साल बाद और एक 1998 में आयोजित किया गया था दोनों के कोड आप से पूछे जाते हैं इन दोनों राजिस्थान परमाडू परिक्षन आप से पूछे जाते हैं तो 1974 में जो राजिस्थान आयोजित हुआ था उसका कोड था इस्माईलिंग बुद्ध यज़ दुद्ध मुस्कुराते हुए बुद्ध यह इसका कोड था 1974 में जो परमाडू परिक्षन आईवजित किया गया था 1998 में जो परमाणू परिक्षण आयोजित किया गया था उसका कोड था Operation Shakti क्या था? Operation Shakti S-H-A-K-T-I ठीक है दोनों याद हो गए 1974 में पहला 1998 में दूसरा पहले जो 74 में आयोजित हुगा उसका कोड था Smiling Buddha और जो 1998 में पोखरण में आयोजित किया गया है परमाणू परिक्षण उसका था Operation Shakti आगे पढ़ें अगला प्रस्ण है आपके सामने Smiling Buddha किसके लिए कोड नाम था? तो अभी मैंने बताया था कि Smiling Buddha किसके लिए कोड नाम था? तो भारत द्वारा 1974 में किये गये परमाणू परिक्षण का जो कि पहला परमाणू परिक्षण था इसी का Smiling Buddha कोड नाम था तो इसका D option हमारा सही हो जाएगा आगे बढ़ते हैं अगला प्रस्थण है आपके सामने सन 1923 में 3 इस्ति यानि 3 पोजीशन ट्रैफिक सिग्नल को किसने पैटेंट कराया था? तो यह बिल्कुल static GK का portion रटने के लावा और कोई इलाज नहीं है इसका तो 1923 में जो 3 पोजीशन था ट्रैफिक सिग्नल इसको किसने पैटेंट कराया था? तो गैरेट मोरगन यह एक व्यक्ति थे ट्रैफिक सिग्नल में जो 3 पोजीशनिंग आती है वो गैरेट मोरगन ने उसको पैटेंट करवाया था आगे बढ़ें अगला कोश्चन देखिए एतिहासिक मंगल और्बिटर के पीछे उलेखनिय व्यक्ति कौन था? तो आपको बताना है जो मंगल और्बिटर था एतिहासिक मंगल और्बिटर इसके पीछे उलेखनिय व्यक्ति कौन था? आपके सामने किरन कुमार जी बहां मादवन नायर चे राधा किश्णन और के कस्तूरी रंगन द्यान रखेंगे हैं कि मंगल और के पां पीछे ग्युता के अध्यक्ष थे तो यही एक तरीका है इसका पकड़ने का ठीक है इसका यही एक तरीका है क्योंकि आपको पता है कि जो मंगल और्बिटर मिसन था वह आपका 2012 में स्विक्रत हुआ था और 2013 में लॉंच किया गया था 2013 में मंगल और्बिटर वाला जो मिसन था ये लॉंच किया गया था तो उस समय इसरों के अध्यक्ष कौन थे के कस्तूरी रंगन तो इसका जो सही जवाब होगा के कस्तूरी रंगन ठीक है आगे बढ़ते हैं अगला इंद्रा गांधी मेमोरियल ट्यूलिप गार्डन कहां इस्तित है तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा स्री नगर स्री नगर में ही इंद्रा गांधी मेमोरियल ट्यूलिप गार्डन है और ये इंद्रा गांधी जो मेमोरियल ट्यूलिप गार्डन है ये एसिया में सबसे लंबा है तो स्री नगर में है इंद्रा गांधी मेमोरियल ट्यूलिप गार्डन कल मैंने आपको उत्राखंड में फूलों की घाटी बताइती वह भी आप याद रखेंगे फूलों की घाटी कहाँ पर है तो कहां है उत्राखंड में यह किया है ट्वलिप गारडन यह कहां है स्रीनगर में आगे बढ़ें अगला question देखिए Robert Galbraith को बहतर तरीके से किस नाम से जाना जाता है तो Robert Galbraith आपने Harry Potter उपन्यास का नाम सुनाओगा उसी की उपन्यास की जो लेखिका है J.K. Rowling इनी को ही Robert Galbraith कहा जाता है यह female है J.K. Rowling इनी का जो उपन्यास है उसी का नाम है क्या Harry Potter जो आप series देखते हैं फिल्म में यह Harry Potter उनी की series है इनका नाम है J.K. Rowling इनी का जो असली नाम है यह Robert Galbraith है ओके आगे बढ़ें अगला question आपके सामने है इसका जो जवाब हो जाएगा आपका Blackwell इसका जो सही जवाब हो जाएगा आपका Blackwell medical school से सनातक करने वाली दुनिया की पहली महिला है ठीक है आगे बढ़ें अगला question है आपके सामने अमेरिकी बएग्यानिक Edwin Land किस लिए प्रसिद्ध है तो अमेरिकी बएग्यानिक जो आपका Edwin Land है यह प्रसिद्ध है पंजी करत किये गए patent की संख्या इनके नाम पे सबसे ज़्यादा patent थे इसलिए बएग्यानिक जो Edwin Land है ये प्रसिद्ध है patent का मतलब होता है जैसे आपने कोई अविस्कार किया तो उसको आप patent करा लेते हैं कि उसकी कोई copy नहीं है या ऐसा future में कभी नहीं किया गया है या मैंने जो काम किया है उसकी कोई भी piracy कोई व्यक्ति piracy नहीं कर सकता ये होता patent तो पंजी करत कियेगा patent की संख्या के आधार पर ही अमेरिके विज्यानेक admin land प्रसिद्ध है तो इसका क्या हो जाएगा C option हमारा सही हो जाएगा इन्होंने जो patent करवाये थे लगबग 535 patent करवाये थे आगे बढ़ते हैं अगला प्रस्न है आपके सामने राजिस्थान असम अरुनाचल और मिजोरम बताईए तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा राजिस्थान ठीक है राजिस्थान में ही चिपको अंदोलन की शुरुआत हुई थी और ये बात है आपकी 1730 इसवी की कब की बात है 1730 इसवी में जोदपुर जिले की एक गटना है जिसमें एक महिला थी जिनका नाम था अमरता देवी क्या नाम था अमरता देवी यही अमरता देवी और उनकी तीन पुत्रियां थी आसु बाई, रतनी बाई और भागु बाई लेकिन अगर वर्तमान समय की बात करें तो चिपको अंदोलन का जो भैंकर रूप देखने को मिला था वर्तमान वाला जो अभी recently वाला बहुत जादा समय नहीं बीता है तो अब आपका आंसर उत्तराखंड होगा उत्तराखंड उत्तराखंड में भी ऐसी गटना हुई थी ये बात है आपकी 1974 की तो 1974 में भी उत्तराखंड में भी एक गटना हुई थी जिसमें एक गौरा देवी थी एक माईला जिनके नहत्रत्तों में चिपको अंदोलन चलाया गया था इन्होंने भी पेडों के भारी विनास को होने से बचाया था तो चिपको अंदोलन कहां सुरू हुआ था इसका सही जवाब तो राजिस्तान होगा और बाकी एक और इस दो बार पार्ट में हुआ है तो 1934 में भी चिपको अंदोलन जो है उत्राखंड में सुरू किया गया था बाद में आगे बढ़ते हैं अगला प्रसंद देखिए हमें इसमें विसम का चैन करना है चार आप्सन है आपके सामने अवेस्ता पार्सी, तोरा यहुदी, त्रिपिटक बोध और मंदिर हिंदू तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा जैसे कि आप जानते हैं कि अवेस्ता क्या है पार्सियों का पवित्र गरंथ है तोरा ऐसे ही यहुदीयों का पवित्र गरंथ है त्रिपिटक जो है बहुत दों का पवित्र गरंथ है लेकिन मंदिर नहीं है हिंदू का पवित्र गरंथ मंदिर और हिंदू ये आपस में लिंक नहीं है जैसे कि अन्य आप्सन है तो यही हमें बिसम चाटना था तो यही इसका सही जवाब हो जाएगा यहाँ पर ग्रंथ दिये हुए थे और यहाँ पर क्या दिया हुआ है धार्मिक इस्तल दिया हुआ है इसी लिए यह option हमारा बिन्न हो जाएगा तो इसका D option सही हो जाएगा आगे बढ़ें अगला प्रस्न देखिए विवेका नंद पत्थर समुद्र के बीच में कहां इस्तित है यह आपको बताना है विवेका नंद पत्थर समुद्र के बीच में कहां इस्तित है चार option है आपके सामने कोचीन, कोलकाता, कन्या कुमारी और चैन्नाई बताईए इसका जो सही जवाब हो जाएगा विवेकानन्द पत्थर समुद्र के बीच कहां इस्तित है तो यह है आपका कन्या कुमारी ठीक है विवेकानन्द पत्थर एक सिला है जो की कन्या कुमारी में इस्तित है ठीक है तो इसका C option हमारा सही हो जाएगा आगे बढ़ें अगला प्रसंद ये बिस्व में Jesus Christ की सबसे बड़ी मूर्ति कहा है? ज़िये ब्राजील। इसका जो सही जवाब हो जाएगा आपका ब्राजील। ब्राजील में Jesus Christ की सबसे बड़ी मूर्ति इस्तित है। हालांकि अभी भी इसमें बेबाद है, लेकिन जब एक्जाम में आएगा तो आप ब्राजील आप्शन सही टिक करेंगे, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला है कि मोस्ट इस्पेस टेलिस्कोप किस देश का है, तो मोस्ट इस्पेस टेलिस्कोप, ये कंत्रिक सी स्टेशन में ये किस देश का है, तो ये जो है भारत, कनाडा, रूस, अमेरिका चार आप्शन है, ये कनाडा देश का है, ठीक है, तो ये बी आप्शन हमारा इसमें सही हो जाएगा, ठीक है, मोस्ट इस्पेस टेलिस्कोप किस देश का है, तो ये कनाडाई बैग्यानी कुप अग्रह था जो की 2003 में अंत्रिक्ष में लाउंच किया गया था कब किया गया था 2003 में आगे बढ़ें अगला देखिए अगला है Captain Roop Singh स्टेडियम की सहर में है Captain Roop Singh स्टेडियम की सहर में चार आपसन है आपके सामने चंडीगर, गुवालियर, मोहाली, रोतक और ये आज का आखरी प्रस्णा है बताईए इसका आंसर तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा गौालियर गौालियर में कैप्टन रूप सिंग स्टेडियम है आप दोको ध्यान रखना है जो कैप्टन रूप सिंग स्टेडियम है ये क्रिकिट का स्टेडियम है जो डबल सेंचुरी थी या दोहरा सतक था वो इसी कैप्टन रूप सिंग मैदान पर हील जड़ा था साउथ अफरिका कि लाफ ठीक है तो सचिन तेंदुलकर ने अपना दोहरा सतक इसी मैदान पर लगाया था कैप्टन रूप सिंग स्टेडियम में जो की आपका ग्वालियर में स्कित है तो ये था इसका सही आंसर हो जाएगा बी तो कैसा लगा आपको ये वाला सेशन कमेंट में बताईए कि आपके तीस में से कितने प्रस्न सही हुए डेली मैं आपको अलग-अलग जो भी RRB NTPC में प्रिबियस येर के जो भी कोश्चन पूछे गए हैं उनको ती लेवल के मैं लेके आऊंगा ये नहीं है कि कोई भी उठा के ले आया है आसान कोश्चन इसमें नहीं रहेंगे तो इसमें आपको दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है लेकिन आपको इसी इन्ही कोश्चनों को ही करके आपको अंदाजा लगेगा कि आपकी तैयारी किस एक नए subject के साथ फिर से 30 question solve करेंगे तो आप बताईए कि आपको कैसा लगा आज का यह session तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिन जय वारत